नमस्कार जन्नक की पकार में अपकर स्वागत है बिहार के सुपॉल जिला में मुश्ला धार बारिश से किसानों की खेत में छाई हर्याली बिहार के सुपॉल जिला अंतरगत छातापर प्रखंडक शेत्र में मंगलवार की सुबह से एक शेत्र में हो रहे मुशलाधार बारिश से किसानों की खेत में हर्याली च्छाने लगी है अभी किसानों की खेत में धान की बुआई जोडों पर चलनी पहले दिन से ही शुरू हो गई है लोग दिन भर अपने खेत में धान की फसल की बुआई करने में लगे हैं कई किसान बारिश के दोरान ही ट्रैक्टर से खेत की जुताई वो कादो कराई कार्य करते हुई धान रोपनी कार्य में जुट गए हैं कई खेतों में महिलाई धान रोपनी गीत गाकर रोपाई कार्य करने में जुटे हुए हैं शेत्र के किसानों ने बताया कि दलहन की फसल नश्ट होने की बाद लोग फिर से अपने खेतों को तयार कर धान की फसल लगाने में जट गए हैं। मगर लगातार इस तरह से पानी हुई तो धान का फसल भी पानी में डूपने का डर है। देखते हैं इस बार कुदरत किसानों की किसानी करणे में साथ देती है या नहीं फिल्हाल बारिश किसानों के लिए अमरुद का कारे कर रही है। च्छातापुरसदर पंचायत की किसान महिंदर शर्मा ने कहा कि मंगलवार की सुबह से शुरू होई मुश्लाधार बारिश किसानों के लिए काफी लाव प्रद है अब तो आप लोग को पठा के लाई तो हम लोगो मसीन मनाने परता मसीन मना को तब पठाते हैं अब ताव धान रपा होता तो उसमें थोड़ा जादे खरत हो जाता तो आप लोग को उपर वाले का महर्वानी हुआ अपर वाले को खुब महर्वानी हुआ अच्छा ये आपका बिचर है क्या यह पोधा लगाए चे कहां पर है वो पोधा तो कब रोपा कीजेगा बारिस तो आप में काफी हो गया अच्छा टेक्टर से रोटा बेटर से कादो करवाए हैं क्या नाम हुआ आप किसान है अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें शेर करें कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार